आज से दस साल पहले motu patlu बहुत गरीब थे। उनके पास रहने के लिए घर नहीं था, खाने के लिए खाना नहीं था। वह किसी तरह दूसरों से मांग कर खाना खा लिया करते थे। एक दिन motu patlu का सारा खाना खत्म हो गया। किसी तरह बिना खाए पिए motu patlu के चार दिन बीत गए।
patlu, बहुत भूखा हूँ, अगर मुझे खाना नहीं मिला तो भूख के मारे मैं मर जाऊंगा। patlu, कुछ करो।
patlu को भी बहुत भूख लगी थी। उसने भी चार दिन से कुछ नहीं खाया था।
motu, तुम चिंता मत करो, मैं जा रहा हूँ और तुम्हारे लिए खाना लेकर ही लौटूंगा, तुम चिंता मत करो।
patlu घर से निकलकर खाने और पैसे की तलाश में इधर उधर भटकने लगा, लेकिन कई घंटे घूमने के बाद भी उसे कुछ नहीं मिला। तो वह एक जगह बैठकर रोने लगा। तभी अचानक धरती के नीचे से एक भूत निकला। वह भूत दिखने में बहुत ही खतरनाक था। भूत को देखकर patlu बहुत ज्यादा डर गया।
डरो मत, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। जहां तुम बैठे हो उसी के नीचे जमीन में मेरा घर है और वहीं मैं रहता हूं। तुम रो क्यों रहे हो?
patlu ने सारी बात भूत को बता दिया। भूत ने कहा,
अगर तुम मेरे सवाल का जवाब दे दोगे तो मैं तुम्हें पैसा भी दूंगा और खाना भी, लेकिन अगर तुम मेरे सवाल का जवाब नहीं दे पाए तो मैं तुम्हें मार दूंगा। इधर तुम्हारी मौत हो जाएगी, उधर खाना न मिलने के कारण तुम्हारे दोस्त की मौत हो जाएगी।
मैं अपने motu के लिए खाना भी ले जाऊंगा और पैसे भी कमाऊंगा। आप सवाल पूछिए। भूत सवाल पूछता है।
उस चीज का नाम बताओ जिसे आग जला नहीं सकती, हथियार उसे काट नहीं सकते, पानी उसे भिगो नहीं सकता और मौत उसे मार नहीं सकती।
patlu थोड़ी देर रुककर सोचता है और उसे जवाब आ जाता है। patlu जवाब देता है,
परछाई, क्योंकि परछाई को ना आग जला सकती है, ना हथियार काट सकते हैं, ना पानी भिगो सकता है।
patlu का जवाब सुन भूत बहुत खुश हो जाता है। वह patlu को ढेर सारा पैसा देता है और ढेर सारा खाना देता है। वह अपनी जादुई शक्ति से patlu को उसके घर motu के पास पहुंचा देता है। motu patlu को देखकर बहुत खुश हो जाता है। दोनों लोग पेट भर खाना खाते हैं। patlu सारी बात की मेरे साथ क्या हुआ और मैंने इतना सारा पैसे कैसे कमाया, motu को बताता है। दोनों लोग खूब हंसते हैं।